नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्राण जोतिस सीक्रेट बिलपत्र का पेड़ घर में लगाना अच्छा होता है या बुरा यह सवाल बहुत सारे लोगों का है चलिए आज हम आपके साथ साजा करेंगे देखिए सावन का महना आ रहा है अब ऐसे में आप सिपजी को हर रोज ही बिलपत्र अरपीद करेंगे और सावन के महने में या फिर प्रदोस वरत के दिन भी आप बिलपत्र अरपीद करें तो फिर इससे पुन्ने ही नहीं सिर्प राप्त होता बलकि पापों से भी मुक्ती मिलती है अगर किसी कारणवस बिलपत्र आपको ना मिले तो आप सोना चांदी तामबा का बिलपत्र बन बाले पैसे आपको सुनार के हैं मिल जाएगा और फिर उसी से आप पुझा करें नितिदिन सिव जीपोर अरपित करें भगवान सिव को जब आप बेलपत्र अरपित करते हैं तो जीवन के हर कस्ठी दूर हो जाते हैं माना जाता है कि बेलपत्र के पेड़ की जड़ में महादेव का वास होता है और इसलिए इसे स्री ब्रिक्ष भी कहते हैं और बेल के फल को स्री फल कहते हैं बेल पत्र की तीन पत्तियां एक साथ होना त्रिदेव के रूप भी माना जाते हैं और बेलपत्र को लेकर एक किवदंती है कि एक बार पार्वती जी ने अपनी उंगली से अपने ललाट पर आया पसीना पोच कर फेक दिया उनके पसीने की कुछ बूंदे मंदार परवत्परगी और उसी से बेलपत्र का ब्रिक्ष उत्पन हुआ वैसे सिप पुरान में ये भी कहा गया है कि घर पर बेल का ब्रिक्ष लगाने से अक्षे पुर्णी की प्राप्ती होती है मानतिय ये भी है कि जिस अस्थान पर बेल का पोधा होता है वह कासी तिर्थ के समान पवित्र हो जाता है पूज़नी अस्थल हो जाता है और इसका प्रवाव यह होता है कि घर का हर लोग यससवी होता है तेजसवी होता है साथ ही ऐसे घर परिवार के बीच प्रेम भौव रहता है घर में कभी किसी प्रकार की नकात्मक उर्जा नहीं आती सिब लिंग पुरान के अनुसार बिलपत्र तोड़ने के लिए चतूर्थी, अस्टमी, नौमी, चतूर्दसी, अमवस्या, सक्रांतिकाद और सोंबार को निसित दमाना गया है इन तिखियों में बिलपत्र ना तोड़ें बिलपत्र तोड़ने के निवों को ध्यान में रखकर ही पूजा करें तो बिलपत्र घर में लगाना चाहिए या नहीं हाँ लगाना चाहिए लेकिन घर के दरवाजे के बाहर या फिर बॉंडरी वाल के अंदर भी लगवाएं लेकिन मुख्य दरवाजे पर सामने बेल पीछे केला याद रखिए केले का ब्रिक्ष हमेशा पीछे लगाया जाता है और बेल का ब्रिक्ष हमेशा सामने लगाया जाता है ऐसा घर कभी भी स्रीहीन नहीं होता ऐसे घर में रहने वाले लोग कभी भी किसी तकलीप में मुसीबत में नहीं आते दिन दूनी रात चोगुनी तरक्की होता है सिबलिंग पर बिल पत्र चढ़ाने के पहले पत्तियों पर आप चंदन या अस्टगन से ओम या फिर नमसिवा या फिर राम लिखे फिर आप अरपित करें आपकी दुरलब मनो कामनाई भी पूरी हो जाएगी तो उमीद है आप समझ चुके होंगे कि बिल पत्र का पेड़ कहां लगाना चाहिए घर के मुख्य दरबाजे के बाहर जहां भी आपका बाहर या अंदर भी लेकिन सामने है तो फिलाल आप से विदा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सकाइब करें और ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट पर जरूर आईए वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्सर में मिल जाएगा आप चाहें तो गूगल सर्च कर सकते हैं granddhrmasanmark.com बन्यवार